हेलो डियर स्टूडेंट, एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन करने हम लोग जा रहे हैं जो ऑल इंडिया AIPMT (Prelims) 2012 में आया था। क्वेश्चन को सबसे पहले पढ़ते हैं यार। Two spheres A and B of the masses m1 and m2 respectively collide. दोनों में टक्कर होती है, एक का मास m1 एक का मास m2 है। A is at rest, जो A है वो शुरू में रुका हुआ है, इसको मान लीजिए मैं A मान लेता हूँ। इसका मास कितना है m1 और ये क्या है रेस्ट में। And B is moving with the velocity v along x-axis, और जो B है वह v velocity से चलता हुआ आ रहा है इसके ऊपर x axis की तरफ। इसका मास कितना है m2। After collision B has a velocity of v by 2 in a direction perpendicular to the original direction. तो दोनों के बीच में टक्कर हुई और आपको कहा जा रहा है कि जो B है collision के बाद में y direction में v by 2 velocity attain कर लेता है। The mass A moves after collision in the direction. तो आपसे पूछा गया है कि जो m1 मास है वह किस direction के अंदर मूव करेगा, सिर्फ direction पूछी गई है। देखो यार, collision का कोई भी क्वेश्चन हो, यहाँ पे कोई भी एक्सटर्नल फोर्स तो लग नहीं रहा है, तो ये तो तय हुआ कि we can apply law of conservation of linear momentum, law of conservation of linear momentum. भाई लीनियर मोमेंटम कंजर्व रहेगा ना, संवेग संरक्षण का नियम लगेगा। ओके, तो collision के पहले का मोमेंटम बराबर collision के बाद का मोमेंटम। तो आइए करते हैं हम लोग, P इनिशियल बराबर P फाइनल करने जा रहा हूँ। collision के पहले का मोमेंटम इस B वाले का लिखो, m2 इसका मास है और इसकी velocity v है, direction इसका आई कैप है। देखो यार direction चेंज हो रहे हैं ना, तो ये आई कैप जे कैप लगाने पड़ेंगे। दूसरे वाले का मास तो m1 है बट उसकी velocity 0 है क्योंकि वो रुका हुआ है। दूसरे वाले का मास है m2 और उसकी velocity किधर है, z में, मतलब y में, तो ये j कैप लगा दिया। और m1 मास की velocity किधर होगी मुझे नहीं पता, ठीक है, यहाँ से मेरे पास direction आ जाएगा यार। अब एक काम करो, ये जो जे कैप है ना, ये इस वाली टर्म को ले जाओ यार इधर लेफ्ट हैंड साइड में, तो m two v i cap minus m two v by two J cap बराबर एम वन वी वेक्टर हो गया। अभी जो एम वन दिखाई दे रहा है ना, इसको इधर डिवाइड कर दो उस एम टू में, मेरे पास वी वेक्टर आ जाएगा। तो इधर जो लेफ्ट हैंड साइड है पहले मैं वो लिख लेता हूँ, इधर जो है m two v i cap minus m two v by two J cap, और जो, जो एम वन था ना उसको मैं इधर डिवीजन में लेके जा रहा हूँ, ये लो, ठीक है। ये वेलोसिटी वेक्टर आया यार, वेलोसिटी वेक्टर आने के बाद में मेरे को इसका direction मिल जाएगा। तो ये तो मैंने x एक्सिस ले लिया और ये वाई एक्सिस ले लिया, यहीं इसकी direction बसी पड़ी है। ये जो आई कैप है ना, इसका जो कॉफिशिएंट है ये, ये x एक्सिस पे है, तो ये इधर बनाओ, ये हो जाएगा आपका m two upon m one v, plus x में है ना ये, तो इधर मैंने इधर की तरफ बनाया है। और ये देखो ये वाला जो कंपोनेंट है ये माइनस जे में है, तब नीचे बनाओ।
इसकी वैल्यू हो जाएगी m two upon m one v by two. अब एक कंपोनेंट इधर की तरफ, एक कंपोनेंट इधर की तरफ हो गया, तो जो उनका रिजल्टेंट कंपोनेंट है, रिजल्टेंट जो वेलोसिटी है वो इस तरफ आएगी, मतलब जो एम वन है वो इस तरफ मूव करेगा। अब एम वन इस तरफ मूव करेगा तो अब ऑप्शंस की तरफ देखो, ऑप्शन क्या बोल रहे हैं, थीटा बराबर इतना to the x axis, theta बराबर इतना टू द वाई एक्सिस। तो एक्स और वाई से अपन लोग इसका डायरेक्शन निकाल लेते हैं। तो मान लीजिए मैंने एक्स से डायरेक्शन निकाला, माना कि वो एंगल कितना है थीटा। ये जो ट्रायंगल है इसमें अगर मैं टेन थीटा निकालूंगा तो वो आएगा perpendicular अपॉन बेस। एंगल के सामने वाली साइड क्या होती है, perpendicular, ये perpendicular है। देखो ये वाली जो लेंथ है बेटा, ये लेंथ कितनी है, ये रही m two upon m one v by two, और जो बेस है वो ये रहा जो है m two upon m one into v. ये पूरा कट जाएगा, वी से वी कट जाएगा, और ये कितना आ गया आपके पास में हाफ, थीटा की वैल्यू आ गई टेन इनवर्स हाफ। तो ये x-axis के साथ में एंगल आया टेन इनवर्स हाफ, और यही मेरा पहला ऑप्शन है। तो यार यही करेक्ट आंसर हो गया। चलो एक बार सेकंड ऑप्शन को भी चेक कर लेते हैं। Tan inverse minus half to the y axis, ये वाई एक्सिस के साथ में एंगल पूछ रहे हैं। तो अगर मैं वाई एक्सिस के साथ में एंगल की बात करता हूँ ना, तो यहाँ पर एक काम करता हूँ, इस एंगल को मैं अल्फा मान लेता हूँ, ये वाई एक्सिस के साथ एंगल आ जाएगा। तो tan alpha is equal to निकाला तो perpendicular अपॉन बेस। इस अल्फा के लिए perpendicular ये है, ये वाली लेंथ है ना, और ये वाली लेंथ इसके बराबर है, तो उसको लिख सकता हूँ मैं m two upon m one, और जो बेस है वो ये रहा m two upon m one v by two. ये काट दिया, वी से वी कट गया, और ये कितना गया टू। अल्फा बराबर आ गया मेरे पास में टेन इनवर्स टू। तो यार ये टेन इनवर्स टू आना चाहिए था और ये माइनस हाफ बोल रहा है, तो रॉन्ग हो गया। Same as that of B, तो ये तो बिल्कुल गलत बात है, अपोजिट टू बी ऐसा भी नहीं चल रहा है। तो मेरा जो सही आंसर है इसमें वो हो गया पहला। ओके, तो इस तरह से यार law of conservation of linear momentum है ना, ये कमाल का टूल है और बड़ी-बड़ी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देता है। बस मेहनत करते जाओ, सब कुछ बहुत अच्छा, अच्छा होगा, बहुत बढ़िया होगा।